सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और यूजफुल साबित होने वाला है, क्योंकि अभी तक हम लोग दो चैप्टर समाप्ति के बाद अब हम लोग तीसरे चैप्टर पढ़ने के लिए भी उतारू हो चुके हैं। तो फाइनली आज के थर्ड चैप्टर का नाम है धातु एवं अधातु। बहुत ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग चैप्टर है जो कि आपको पढ़ने में भी मन लगेगा। वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखना है, अच्छा लगे तो लाइक करना है और दोस्तों में शेयर भी करना है। तो देखिए, चैप्टर का नाम है धातु अधातु, जो हम लोग बचपन से ही इसके कुछ अशार को पढ़ते आ रहे हैं, कुछ इसके झलक को समझते आ रहे हैं। तो फाइनली आज इस चैप्टर को हम लोग थोड़ा सा और भी इंटरेस्टिंग बना करके पढ़ेंगे और इसमें हम बहुत सारे लॉजिक और ट्रिक भी समझाएंगे जो बारीकी से आपको समझना है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी टॉपिक इंपॉर्टेंट होगा ना, मैं प्रत्येक टॉपिक को पोस्टमार्टम करूंगा, हर एक टॉपिक को समझाने की कोशिश करूंगा। बस पैशंस रखना है और वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना है। सुनिएगा, सबसे पहला बात यह है कि चैप्टर का नाम है धातु अधातु। तो सबसे पहला सवाल बनता है कि धातु किसे कहते हैं। अगर धातु समझ में भी आ गया तो सवाल अगला बनता है कि अधातु किसे कहते हैं। तो देखिए, हम बचपन से ही एक बात समझते आ रहे हैं कि धातु जिसके अंदर चमक होती है और अधातु जिसके अंदर चमक नहीं होती है। धातु जो कठोर होते हैं, अधातु जो कठोर नहीं होते हैं। धातु जो ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, अधातु जबकि ठोस अवस्था में नहीं पाए जाते हैं। यानी जो चीज़ें धातु के साथ होती है वो चीज़ें अधातु के साथ नहीं होती है। तो वही चीज़ मैंने भी लिखा है, धातु के भौतिक गुणधर्म। तो फाइनली धातु और अधातु के बारे में आपने समझ गया कि धातु जिसके अंदर चमक, तन्यता का गुण और तनन क्षमता ठोस अवस्था में पाया जाता है उसे धातु कहते हैं, और अधातु जिसके अंदर धातु के अंदर पाए जाने वाले गुणों को इसमें नहीं पाया जाता है तो समझ लेना कि वो अधातु है। यानी जो धातु के साथ होता है वो अधातु के साथ नहीं, और जो अधातु के साथ होता है वो धातु के साथ नहीं, ठीक है ना। तो अब बात करते हैं कि ठीक है, तो धातु के भौतिक गुणधर्म क्या है, यानी फिजिकल उसका नेचर कैसा होता है। तो सुनिएगा, मैंने वही चीज़ जो डिफिनेशन के अंदर डिफाइन करने की कोशिश किया और समझाने की कोशिश की, फिर वही बात मैं लिखा हूँ, क्योंकि वो फिजिकल नेचर को ही एक स्टेटमेंट के तौर पर बहुत ही अच्छे ढंग से लाइन से सजा कर लिख देते हैं तो हमारा धातु का आंसर तैयार हो जाता है। तो फाइनली अगर बात करें कि धातु के जो भौतिक गुणधर्म है वो क्या है, कि आप देखे होंगे कि धातु के अंदर चमक होती है, जैसे सोना चांदी वगैरह देखे होंगे ना, उसमें चमक होती है। लोहा वगैरह को भी घिस देंगे ना तो उसके अंदर चमक आ जाएगी। स्टील वगैरह देखे होंगे, शीशा वगैरह देखे होंगे, ये सब क्या है, धातु है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, उसके अंदर आघातवर्धनीयता का गुण पाया जाता है। आघातवर्धनीय मतलब उसको पीटने के बाद उसमें मतलब टन टन की आवाज़ आएगी, मतलब समझ ही सकते हैं कि जो स्कूल में बेल बजाया जाता है ना, वो भी धातु का होता है, वो मेटल होता है। जब उसको हम लोग पीटते हैं ना तो उसमें टन टन की आवाज़ आती है, ठीक है ना। अच्छा, वो कठोर होता है, लेकिन इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं लिख दिया हूँ, जो आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब कि आपकी ऑब्जेक्टिव में भी पूछ दिए जाते हैं। बोर्ड एग्जाम में यहीं से ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं और वही चीज़ मैं लिखा हूँ। देखिए, धातु के कुछ कठोरता के अपवाद है। हालांकि हम लोग क्या कहते हैं कि धातु जो कठोर होते हैं, लेकिन कुछ कठोरता के अपवाद है। अपवाद का मतलब क्या हुआ कि वो धातु के अंदर रहने के बावजूद भी कुछ अपना वो कैरेक्टर न रख करके किसी दूसरे चीज़ का कैरेक्टर रख करके और धातु कहलाए। मतलब कि वो क्या है ना कि अधातु का कैरेक्टर रख रहा हो, लेकिन है किसमें, धातु की कैटेगरी में, तो इसीलिए हम उसको अपवाद की कैटेगरी में रखते हैं। तो हालांकि धातु के कुछ कठोरता के अपवाद है, जिसको हम पहली धातु का नाम रखेंगे सोडियम और दूसरी का नाम रखेंगे पोटेशियम और तीसरा का नाम रखेंगे लिथियम। ये तीन ऐसे धातु हैं जो कहीं ना कहीं से कठोरता के अपवाद है, हालांकि ये धातु की कैटेगरी में आते हैं। अब सोडियम का जो रासायनिक संकेत होता है ना, वो है Na, और पोटेशियम का रासायनिक संकेत है K, और लिथियम का है रासायनिक संकेत Li, जिसको हम बहुत ही आसानी से काटा जा सकता है। मतलब ये कठोरता के अपवाद है, ये अति मुलायम होते हैं और चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। तो देखिए, सोडियम का क्या हुआ Na, potassium का क्या हुआ K, और लिथियम का क्या हुआ Li। अब खुद ही खुद आप अपना थोड़ा सा दिमाग को लगाने की कोशिश कीजिए, यहाँ खुद ट्रिक एक बन जा रहा है, खुद ही आसानी से ट्रिक बन जा रहा है। अच्छा सोचिए, N A K L I, यहाँ पर देखिए कि एन ए हो गया सोडियम का, के हो गया पोटेशियम का, एल आई हो गया लिथियम का। अब आप खुद दिमाग लगाइए, कमेंट करके बताइए कि इसमें कौन सा ट्रिक बन रहा है अपने से, नकली। देख रहे हैं ना क्या बन रहा है, नकली बन रहा है। इसको कमेंट में जरूर लिखिए, लिखने से क्या होगा ना, याद हो जाएगा। नकली, एन ए के एल आई, और इसमें तीनों धातु जो अति मुलायम होते हैं, जो कठोरता के अपवाद होते हैं, जिसको आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, इसमें तीनों धातु का नाम समाहित हो जा रहा है, इन्वॉल्व हो जा रहा है, और इसको याद करना काफ़ी आसान है। अच्छा सोचिए, जो नकली रहेगा तभी तो अपवाद होगा, और जब अपवाद होगा तो वो जाहिर सी बात है कि मतलब हम आसानी से उसको याद कर लेंगे, ठीक है ना। अब सुनिए, अब क्या ना कि तन्य, तन्य होती है, तन्य मतलब जिसको खींचकर पतले तार की तरह खींचा जा सकता है, मतलब खींचकर लंबा किया जा सकता है। तो तन्यता का भी गुण पाया जाता है किसमें, धातु के अंदर। लेकिन धातु में तन्यता के कारण एक ग्राम सोने में दो किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू, आप इसको दिमाग में रख लीजिएगा। देखिए, जहाँ से ऑब्जेक्टिव बनने वाला है ना, मैं बहुत सोच समझ करके मैं इस कंटेंट को पढ़ा रहा हूँ। जहाँ से ऑब्जेक्टिव बनता है बिल्कुल वहीं पर मतलब जो है ना टैग कर रहा हूँ, वहीं पर बिल्कुल जो है ना वार कर रहा हूँ। आप समझिएगा, हम जानते हैं कि और जगह भी आप कहीं पढ़े होंगे, आप इस चैप्टर को भली भांति पढ़ लिए होंगे, लेकिन हम जो पढ़ा रहे हैं ना इसमें कुछ तो यूनिक लेकर के आए हैं, तभी तो मैं पढ़ा रहा हूँ। और आपको घबराने की जरूरत नहीं है, चैप्टर पूरा समाप्त हो जाएगा। सुनिएगा, धातु में तन्यता के कारण, और देखिए ऑब्जेक्टिव जहाँ से बनता है वहीं से मैं डायरेक्ट उसको हाईलाइट किया हूँ। धातु में तन्यता के कारण एक ग्राम सोने से, चूंकि धातु के अंदर तन्यता का गुण पाया जाता है, तो तन्यता के कारण एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है, दो किलोमीटर। अब आपसे ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है कि एक ग्राम सोने में कितना लंबा तार बनाया जा सकता है, तो आप कहेंगे कि दो किलोमीटर लंबा तार। उसमें ऑब्जेक्टिव में ऑप्शन रहेगा, आप टिक लगा दीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर ऊष्मा एवं विद्युत के सुचालक होते हैं। सुचालक का मतलब समझते हैं ना, अच्छा चालक माने चलाने का अच्छा काम करे, मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन अच्छा से प्रवाह होगा, समझ रहे हैं ना। और कहीं ना कहीं से एक कण दूसरे कणों के बीच काइनेटिक एनर्जी काफ़ी अच्छा से मूव करेगा, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला करके ऊष्मा एवं विद्युत के सुचालक होते हैं। अच्छा, अब थोड़ी सी बात यहाँ पर आ रही है कि ठीक है, तो धातु के बारे में तो बहुत अच्छा से समझ गए, तो क्या अधातु के भी भौतिक गुण होते हैं क्या? तो बिल्कुल होते हैं। देखिए, जो धातु के साथ होता है ना, जस्ट उसके अपोजिट में जाकर के लिख दीजिए, वो तैयार हो जाएगा। यानी अगर इसमें चमक होती है तो इसमें चमक नहीं होती है, ठीक है ना। इसमें आघातवर्धनीयता का गुण पाया जाता है तो इसमें नहीं पाया जाता है। धातु के मतलब अपोजिट चले जाइए तो इसका डेफिनेशन तैयार हो जाएगा। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं लिख दिया हूँ। अधातु को अगर आप उठाएंगे तो अधातु की कैटेगरी में आने वाले जितने भी तत्व हैं वो ठोस अवस्था में भी होते हैं, द्रव में भी होते हैं और गैस, यानी कि तीनों अवस्था में पाए जाते हैं। यानी अधातु एक ऐसा कैटेगरी है जिस कैटेगरी के अंतर्गत आए जाने वाले जितने भी पदार्थ होते हैं, जितने भी तत्व होते हैं, वो तीनों अवस्था में पाए जाते हैं। अच्छा, कुछ उपधातुएं हैं और कुछ उपधातुएं मतलब क्या, अभी आधुनिक आवर्त सारणी में टोटल मिलाकर के सात किस्म के अधातु हैं, ठीक है ना, जो धातु एवं अधातु दोनों के तरह व्यवहार करते हैं। देखिए, उपधातु किसे कहते हैं भाई? ऐसा पदार्थ जो धातु और उपधातु, सॉरी, धातु और अधातु दोनों की तरह व्यवहार करता हो, उसे क्या कहते हैं? उपधातु कहते हैं। जैसे कि सब सपोज मान के चलिए हमारे इस मानव जाति में, इस मानव जगत आ, मतलब दुनिया में, मतलब इस आ, मतलब आ, अगर देखा जाए तो ह्यूमन किंगडम में अगर देखा जाए, हमारे मानव जाति का जो एक माहौल चल रहा है, इसमें जब संतान पैदा होता है ना, तो या तो लड़का या तो लड़की, लेकिन कभी आप सुने होंगे कि लड़का और लड़की दोनों का गुण रखने वाला किन्नर पैदा हो जाता है, ठीक है ना। तो सपोज मान के चलिए कि अगर धातु मेल हो गया और अधातु फीमेल हो गया, तो कहीं ना कहीं से इस धातु और अधातु के गुण रखने वाला भी कोई बीच में होता है। मतलब कभी-कभी धातु की तरह व्यवहार रखेगा तो कभी-कभी अधातु की तरह, यानी कभी-कभी मेल की तरह तो कभी-कभी फीमेल की तरह। तो जब हम हमारे मानव जाति में अगर मेल और फीमेल दोनों की तरह व्यवहार रखने वाले किन्नर हो सकते हैं, तो धातु अधातु में भी व्यवहार रखने वाले उपधातु हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? उपधातु हो सकते हैं, उपधातु हो सकते हैं। उसी तरीके से उपधातु का डिफिनेशन हम दे सकते हैं, जो धातु एवं अधातु दोनों के तरह व्यवहार करते हैं। क्या आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है? बस इसको बहुत ज़्यादा आप टॉप समझ जाते हैं, बस आसानी से समझना है। अब उसके बाद से देखिए, अब हमारे पूरे इस पीरियोडिक टेबल के अंदर जो आधुनिक आवर्त सारणी चल रहा है ना, उसमें टोटल मिलाकर के सात किस्म के, ठीक है ना, उपधातुएं हैं, जैसे कि boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium. अब आप कहेंगे सर ये कैसे याद होगा ये सात किस्म के, तो मैं बता रहा हूँ ट्रिक टू रिमेंबर। यहाँ पर ऑलरेडी एक ट्रिक बना हुआ है। ट्रिक का बना हुआ है, अरे लो नियम लगा टीम में कौन रन जमा के मारा। बहुत आसान है जी। अरे लो नियम लगा टीम में कौन रन जमा के मारा, तो अरे से हो जाएगा आर्सेनिक, लो नियम से हो जाएगा पोलोनियम, ठीक है ना, लगा टीम तो टीम से हो जाएगा एंटीमनी, और कौन से हो जाएगा सिलिकॉन, और जमा से यहाँ पर रन से हो जाएगा बोरॉन, और जमा से हो जाएगा जर्मेनियम। आसान है कि नहीं है? फिर से देख लीजिए, अरे लो नियम लगा टीम में कौन रन जमा के मारा, तो अरे से हो जाएगा आर्सेनिक, लो नियम से पोलोनियम, टीम से हो गया एंटीमनी, कौन से हो जाएगा सिलिकॉन, जमा से हो जाएगा बोरान, सॉरी रन से हो जाएगा बोरान, और जमा से हो जाएगा जर्मेनियम, ठीक है ना। आसान है कि नहीं है? इसमें पूरे सातों तत्व आ जाएंगे जो उपधातु की कैटेगरी में आते हैं। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं लिखा हूं जहां से आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ लिए जाते हैं या दो नंबर के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। देखिए, मरकरी जिसका रासायनिक जो संकेत होता है ना वो एच जी होता है, हाँ जी एच जी, ठीक है ना। पारा जिसको कहते हैं हिंदी में पारा, एकमात्र ऐसा धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहना पसंद करता है, ठीक है ना। सुनिएगा, मरकरी जिसका रासायनिक सूत्र क्या होता है एच जी, और जिसको हिंदी में पारा कहते हैं, एकमात्र ऐसा धातु है जो कमरे के तापमान पर क्या होता है, द्रव अवस्था में होता है, और जिसकी परमाणु संख्या अस्सी होती है। अब आइए आगे बढ़ते हैं, एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए, ठीक है ना। May I have your attention please. मतलब ये आपकी माने बोर्ड एग्जाम ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सुनिएगा, सिल्वर तथा कॉपर ऐसा धातु है जो विद्युत एवं ऊष्मा के अच्छा चालक है। तो आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे अच्छा चालक है, और उसमें ऑप्शन दिए रहेंगे, जो भी दिए रहेंगे, मतलब उसमें दो भी रहेंगे या इसमें से कोई एक रहेंगे, तो आपको सबसे पहले अगर सिल्वर कॉपर का दिया रहेगा तो सबसे पहले सिल्वर के साथ जाएंगे, अगर सिल्वर कॉपर में कोई एक दिया रहेगा तो आप तो उसमें छांट ही लेंगे, बाकी सबको छांट लेंगे। तो यहाँ पर सिल्वर और कॉपर ऐसा दो धातु है जो विद्युत एवं ऊष्मा के अच्छा चालक माना जाता है। जबकि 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 के बाद हम एक और भी बात लिखें, लेड जिसको कहते हैं शीशा, मरकरी जिसको कहते हैं पारा, यानी शीशा और पारा जो है ना कुचालक हैं, यानी विद्युत और ऊष्मा के अच्छा कुचालक है, ठीक है ना। तो यहाँ तक हमने धातु अधातु के बारे में कुछ टॉपिक को बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश किया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक को भी बड़े ही आसानी और इत्मीनान से समझ लेते हैं। तो यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट।
तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सुनिएगा, धातु अधातु का जो अगला टॉपिक है ना वो है धातु के रासायनिक गुणधर्म। जैसे ही रासायनिक गुणधर्म की बात आती है ना तो समझ लेना कि अभिक्रिया के फलस्वरूप वैज्ञानिकों ने जरूर कुछ देखा होगा, बहुत कुछ नया परिवर्तन देखा होगा। कभी धातु को अधातु के साथ अभिक्रिया करा कर देखा होगा, तो कभी धातु को क्षार के साथ, तो कभी धातु को अम्ल के साथ, तो कभी धातु को जल के साथ, तो कभी धातु को किसी और के साथ, मतलब कुल मिला जुला करके खूब अभिक्रिया कराया होगा। पूरा अभिक्रिया के फलस्वरूप जो नया गुणधर्म देखने को मिला होगा ना, इसी के तौर पे एक टॉपिक बना दिया आपके विज्ञान में कि आपको भी इसे पढ़ना होगा कि रासायनिक गुणधर्म किसे कहते हैं। तो रासायनिक गुणधर्म के बारे में थोड़ा सा समझ लीजिएगा। देखिएगा धातु, अब धातु तो आपको समझाने की दोबारा जरूरत नहीं कि धातु किसे कहते हैं। भाई धातु जिसके अंदर चमक होती है, कठोर होता है, जिसके अंदर तनन क्षमता होती है, जो आघातवर्धनीयता का गुण रखता है, उसे धातु कहते हैं, ठीक है ना। हालांकि अगर धातु को थोड़ा सा माने और कुछ बढ़ा चढ़ा करके विस्तारित करने की कोशिश करूँ और मैं समझाने की कोशिश करूँ तो वैसे धातु का बेसिक कंसेप्ट मैंने पहले लेसन में ही समझा दिया हूँ, फिर मैं समझा दे रहा हूँ कि धातु जिसके बाहरी कोष में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन बचे तो समझ लेना धातु है, और जिसके बाहरी कोष में पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन बच जाए तो समझ लेना वो अधातु, और जिसके बाहरी कोष में चार इलेक्ट्रॉन बचे समझ लेना उपधातु है, और जिसके बाहरी कोष में आठ इलेक्ट्रॉन समझ लेना वो समझ जाना कि वो उच्च गैसेज हैं, नोबल प्रकार की गैसेज हैं और कहीं ना कहीं से वो अक्रिय गैसेज हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर सुनिएगा, धातु के वायु में जलाने से क्या होता है, यानी वैज्ञानिकों ने पूछा कि क्या आपको पता है कि जब धातु को हम वायु से जला, वायु के साथ अभिक्रिया कराते हैं, यानी वायु की उपस्थिति में जब जलाते हैं तो क्या होता है, क्या आपको पता है? तो देखिए मान के चलिए कि धातु मैंने सोडियम ले लिया, सोडियम लेने के बाद अब ऑक्सीजन का जाहिर सी बात है कि संकेतिक चिन्ह O2 है, तो हम क्या करेंगे O2 से अभिक्रिया कराएंगे, यानी Na को O2 के साथ अभिक्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा Na2O। क्या बना भाई Na2O। कैसे बन गया? तो देखो सोडियम को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराओगे, यानी एक तरफ धातु है और दूसरे तरफ अधातु है, तो क्या बनेगा सोडियम का ऑक्साइड। और मैंने सोडियम ऑक्साइड क्यों पढ़ दिया, आपको पता होना चाहिए कि धातु को धातु की तरह पढ़ा जाता है और आने वाले जो अधातु है ना हमेशा अधातु को आइड के फॉर्म में पढ़ते हैं, इसलिए ऑक्सीजन को हमने ऑक्साइड पढ़ दिया, ठीक है ना, इसलिए सोडियम ऑक्साइड बन गया। तो सुनिएगा, सोडियम और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया हुई, यानी एक धातु को अधातु के साथ अभिक्रिया हुई, यानी कि अधातु के साथ हम डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर डायरेक्ट बोला है ना कि वायु, और वायु अधातु होता है, तो वायु के साथ जब हमने अभिक्रिया कराया तो सोडियम और ऑक्सीजन जब आपस में अभिक्रिया किया तो क्या बना, सोडियम का ऑक्साइड बना। अब ये इसकी प्रकृति की बात करें कि इसका टेस्ट कैसा होगा, अम्ल होगा कि क्षार होगा, तो मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा और विस्तारित करके मैं समझा रहा हूँ, सुनिएगा। जब भी कभी एक तरफ धातु हो, समझ लेना, एक तरफ धातु और दूसरे तरफ क्या है, अधातु है, तो कभी भी धातु और अधातु आपस में अभिक्रिया करने के फलस्वरूप जो उत्पाद के रूप में निर्माण करता है ना, समझ लेना कि उसके फलस्वरूप बनने वाले जो पदार्थ होने होते हैं ना, वो हमेशा क्षारीय होते हैं, हमेशा क्षारीय होते हैं। लेकिन कुछ ऐसे अप, माने कंपाउंड बनते हैं जो कभी अम्ल और कभी क्षार दोनों की तरह व्यवहार करते हैं, वो मैं आगे बताऊंगा। लेकिन ये बात ध्यान में रखना है कि कभी भी एक तरफ धातु और दूसरे तरफ अधातु हो तो अभिक्रिया के फलस्वरूप जो कंपाउंड निर्माण होता है ना, उसकी प्रकृति हमेशा क्षारीय होती है। तो कहेंगे सर तो बता दीजिए ना कि अम्लीय की पहचान कैसे करेंगे। बड़े मज़ेदार बातें आपने बता दिया। धातु की पहचान माने धातु और अधातु के अभिक्रिया के फलस्वरूप माने क्षारीयता की गुण को पता लगाने का बहुत ही मैजिक और लॉजिक ट्रिक बता दिया। तो ये भी बता दीजिए ना सर कि अम्लीयता की पहचान कैसे करेंगे। तो मैं बता रहा हूँ, सुनिएगा, प्लस में करके मैं कुछ एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। कभी भी एक तरफ अधातु, ठीक है ना, और दूसरी तरफ भी अधातु रहे, ठीक है ना, तो क्या बनेगा, जिस कंपाउंड का निर्माण होगा, जिस अणु का निर्माण होगा, जिस कंपाउंड का निर्माण होगा, वो हमेशा टेस्ट में क्या ऐसा होगा, हमेशा वो टेस्ट में अम्लीय होगा। क्या होगा भाई, अम्लीय होगा, यानी उसका टेस्ट जो हो ना वो अम्लीय गुण वाला होगा। समझिएगा, जैसे कि सल्फर को ऑक्सीजन के साथ करेंगे, ठीक है ना, तो एस ओ टू बनेगा, मतलब कुल मिला जुला करके सल्फर डाइऑक्साइड। ये क्या है, ये कहीं ना कहीं से अम्लीय प्रकार प्रकृति के। कार्बन को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेंगे तो क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड। आपको क्या लग रहा है कार्बन डाइऑक्साइड क्या बोलते हैं, क्षारीय है? नहीं, ये अम्लीय है। यानी कि जब भी कभी किसी भी तरीके से अधातु के गुण के अंतर्गत आए जाने वाले जितने भी तत्व होते हैं और उनसे बनने वाले जो भी उत्पाद के रूप में निर्माण होते हैं वो कहीं ना कहीं से वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। और एक तरफ धातु और दूसरी तरफ अधातु, और किसी कंपाउंड में धातु अधातु दोनों चीज़ें देखने को मिले तो समझ लेना कि वो क्षारीय है। अब बात करते हैं कि धातु है जब जल के साथ अभिक्रिया करेगी तो क्या होगा, बताइए क्या होगा। तो देखिए, एक तरफ धातु और दूसरी तरफ मैं जल रखा कि नहीं रखा, तो समझिए जब मैग्नीशियम को जल के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा ना तो किसी धातु का हाइड्रोक्साइड क्रिएट होता है, जैसे कि M G O H two देख रहे हैं ना, उसमें थोड़ी बहुत नमी रहेगी और उस धातु पर नमी और जो है ना कहीं ना कहीं से बनी रहेगी, तो उस धातु का हाइड्रोक्साइड बनता है। आप लिख सकते हैं कि जब भी कभी धातु को जल के साथ अभिक्रिया कराया जाता है ना तो उस धातु का हाइड्रोक्साइड बनता है, यानी एम जी को जब एच टू के साथ हमने अभिक्रिया कराया तो M G O H two बन गया। अगर कैल्शियम को भी एच टू ओ के साथ अभिक्रिया कराता ना, कैल्शियम धातु है, तो क्या होता है, सी ए ओ एच टू बन जाता है, ठीक है ना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन, बन जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, ये तो बन गया मिल्क ऑफ मैग्नेशिया, ठीक है ना। अब सुनिए, यहाँ पर सोडियम को सुनिएगा, यहाँ से क्या बोल रहा है ना, बोल रहा है कि अच्छा ठीक है, तो धातु को जब अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा तो क्या बनेगा बताइए। तो जब धातु को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा, यानी कि जब धातु को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा तो बनेगा लवण तथा हाइड्रोजन गैस मुक्त होगा। सुनिएगा, देखिएगा, एन ए सी एल देख रहे हैं ना, एन ए सी एल, यानी एक तरफ धातु और दूसरी तरफ अधातु के साथ अभिक्रिया फट दे कर लेगा और हाइड्रोजन को विस्थापित कर देगा। लेकिन विस्थापित यानी विस्थापन शब्द से एक बात याद आया कि एक तरफ तत्व और दूसरे तरफ कंपाउंड रहे, यानी एक तरफ सिंगल तत्व रहे और दूसरे तरफ कंपाउंड रहे, मतलब किसी तत्व दूसरे तत्व के साथ अभिक्रिया के फलस्वरूप अगर कोई कंपाउंड निर्माण किया, सपोज मान के चलिए हाइड्रोजन क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके HCl का निर्माण कर दिया और इस HCl में इंटरफेयर कर रहा है सोडियम, तो सपोज मान के चलिए कि सोडियम HCl में जब इंटरफेयर करेगा तो हाइड्रोजन को कब विस्थापित करेगा, जब सोडियम मजबूत रहेगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ यहाँ पर क्या हुआ कि जब सोडियम को HCl के साथ अभिक्रिया कराया गया तो देखा गया कि ये क्या कर दिया कि कहीं ना कहीं से हाइड्रोजन को विस्थापित कर दिया, यानी हाइड्रोजन को अलग कर दिया और ये क्लोरीन के साथ साझा करके मतलब आयनिक बंधन बना करके यहाँ पर लवण बना दिया। फिर क्या हुआ कि Mg को HCl के साथ देखा गया तो ये क्या हुआ, MgCl2 बना दिया प्लस हाइड्रोजन को अलग कर दिया। ये क्या मसला है? तो वैज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया और अपने शिष्यों से बताने की कोशिश किया कि देखो भाई, एक्चुअली क्या है ना कि जब भी कभी एक तरफ तत्व दूसरे तरफ यौगिक हो और उस यौगिक में कोई तत्व इंटरफेयर करता है, तो अगर कोई तत्व उसमें से विस्थापित होकर के अलग हो जाता है, यानी कि विस्थापित हो जाता है, तो समझ लेना कि वो जो तत्व जो उसमें इंटरफेयर कर रहा है ना वो कहीं ना कहीं से मजबूत है। तो ये कैसे पता चलेगा कि कौन तत्व मजबूत है और कौन सबसे कमजोर है, तभी तो मालूम चलेगा ना। सपोज मान के चलिए कि हम किसी भी एक सिंगल तत्व को रख रहे हैं और एक तरफ कंपाउंड को रख रहे हैं, तो ये तत्व किस तरह से मालूम चलेगा कि ये इसमें जाकर के इंटरफेयर करके किसी तत्व को विस्थापित कर दे, कैसे मालूम चलेगा? तो वो तो अभिक्रिया के फलस्वरूप मालूम चलेगा। जैसे कि हम किसी लेबोरेटरी के अंदर जाएंगे और जाहिर सी बात है कि अम्ल में सोडियम को डालेंगे तो हाइड्रोजन अलग हो जाएंगे, मैग्नीशियम को अम्ल में डालेंगे तो जाहिर सी बात है कि हाइड्रोजन अलग हो जाएंगे। तो ये तो प्रैक्टिकल हो गया, लेकिन हम कैसे मतलब ऐसे ही अंदाजी किसी को बता सकते हैं, कैसे किसी को समझा सकते हैं, तो उसके लिए सक्रियता श्रेणी को बनाया गया, ठीक है ना। हालांकि मैं उसको भी आगे बताऊंगा, फिलहाल यहाँ पर आप समझ लीजिए इसी से रिलेटेड कुछ बातें मैं सक्रियता श्रेणी को भी मैं बताऊंगा, सुनिएगा। यहाँ पर क्या है कि कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। धातु ऑक्साइड यानी जो धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके धातु ऑक्साइड बनाता है, यही है सोडियम, सोडियम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया किया तो क्या बनाया, सोडियम का ऑक्साइड, अर्थात धातु का ऑक्साइड कहिए या सोडियम का ऑक्साइड कहिए, तो ये धातु ऑक्साइड बना दिया। क्या बना दिया, धातु ऑक्साइड बना दिया, अर्थात ये क्षारीय प्रकृति को हो गया। तो देखिए ये क्या है ना कि क्षारीय प्रकृति को, और मैंने थोड़ी देर पहले यही डिस्कस कर रहा था कि जब भी कभी धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो धात्विक ऑक्साइड बनाएगा, अर्थात वो क्षारीय प्रकृति के बनाएगा। तो यहाँ पर धातु ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है, ये बात सही है। लेकिन, लेकिन जब लेकिन वाली बात आ जाए तो कुछ तो लोचा है। लेकिन एल्युमिनियम ऑक्सीजन आपस में अभिक्रिया करके एल्युमिनियम का ऑक्साइड बनाता है, तो क्या ये क्षारीय है? नहीं। जिंक ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो जिंक ऑक्साइड बनाता है, तो क्या ये क्षारीय है? तो देखो ये बोला है आपकी किताब में कि देखिए एल्युमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड जैसे कुछ धातु हैं, माने एल्युमिनियम और जिंक कुछ ऐसे धातु हैं इसी तरीके से जो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके, ठीक है ना, कभी अम्ल की तरह तो कभी क्षार की तरह व्यवहार करता है। ये जरूरी नहीं है कि एल टू ओ थ्री जो एल्युमिनियम ऑक्साइड है और जिंक ऑक्साइड है वो अम-, क्षारीय ही होगा, और ये जरूरी भी नहीं है कि वो अम्लीय भी होगा।
ये दोनों में से किसी भी प्रकृति के हो सकते हैं और, और किसी भी टेस्ट में ये समाहित हो सकते हैं। ऐसे धातु जो अम्ल तथा क्षारक दोनों से अभिक्रिया करके लवण तथा जल प्रदान करें, इसी को तो उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं ना। <laughs> देख रहे हैं ना, ये क्या यहाँ पर लिख भी दिया, ऐसे धातु जो अम्ल तथा क्षारक दोनों की तरह व्यवहार कर दें, ठीक है ना, माने ऐसा धातु जो अम्ल तथा क्या है, सुनिएगा, ऐसे धातु जो अम्ल तथा क्षारक, अम्ल तथा क्षारक दोनों से अभिक्रिया करके, माने दोनों से अभिक्रिया कर दें और करने के बाद, ठीक है ना, लवण तथा जल बना दे। कभी अम्ल के साथ अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाए तो कभी क्षारक के साथ अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाए। ये जरूरी नहीं है कि कोई धातु माने अम्ल के साथ ही अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाए, नहीं, इसका कहना यह है कि कोई भी धातु ले लीजिए, अगर ऐसे धातु जो अम्ल के या क्षारक के साथ किसी भी तरीके से अगर अभिक्रिया कर रहा है तो अंत में लवण तथा जल का प्रोडक्शन कर रहा है, यानी उत्पाद के रूप में आ, उसका निष्कासन कर रहा है, तो समझ लेना कि वो उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। वैसा माने धातु का ऑक्साइड उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। अब आइए, मैंने थोड़ी देर पहले जो इसी के बारे में चर्चा कर रहा था कि जब एक तरफ तत्व रहेगा और दूसरी तरफ कंपाउंड, तो कैसे पता चलेगा कि ये तत्व बहुत मजबूत है, माने बहुत ही मजबूत है, और ये जो है तत्व बहुत कमजोर है। सपोज मान के चलिए कि किसी सभा में दस लोग हैं, तो हम कैसे पता करेंगे? हम मान के चलिए कि कोई आकर के आपसे बोला कि इस दस लोगों में ना दो ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत मजबूत है और आठ, आठ लोग हैं जो कमजोर है, तो हम कैसे पता करें? कुछ तो ट्रिक और लॉजिक होगा जिसे हम पता कर सकें, तो कुछ उसके सिंबॉलिक या कोई सांकेतिक बातें रखेंगे तब पता चलेगा, और नहीं तो प्रैक्टिकली हम उसे आजमा करके देखेंगे कि आओ फैटा फैटी कर लेते हैं, हो सकता है कि हमसे वो जीत जाए, ये भी हो सकता है। तो फिलहाल हर जगह आजमाया नहीं जाता है। यहाँ पर देखिए कुछ धातु हैं, सुनिएगा, कुछ धातु अपने से कमज़ोर धातु को अभिक्रिया के फलस्वरूप विस्थापित कर देते हैं। यानी कुछ ऐसे धातु हैं जो अभिक्रिया होगा ना, जब भी कभी एक धातु और दूसरे धातु के बीच लड़ाया जाएगा तो मालूम चलेगा कि ये धातु इस धातु को उठा के पटक दिया, अर्थात इसको विस्थापित कर दिया, अर्थात उसको उठा करके फेंक दिया, यानी कि ये धातु मजबूत हो गया। इस मजबूती को पता करने के लिए, ठीक है ना, क्या किया गया, सक्रियता श्रेणी का जो है ना विकास किया गया, सक्रियता श्रेणी का निर्माण किया गया, और इस सक्रियता श्रेणी को समझना जरूरी है, मैं ऑलरेडी लिख दिया हूँ। तो भाई सक्रियता श्रेणी के अंतर्गत कुछ ऐसे तत्व आते हैं जिसको मैं लाइन बाय लाइन से लिखा हूँ। सक्रियता श्रेणी का मतलब क्या हुआ, सक्रिय का मतलब क्या हुआ, जो एक्टिव रहे, यानी जो सबसे पहले एक्टिव रहेगा वो एक नंबर पर रहेगा, जो उससे कम रहेगा वो दो नंबर पर रहेगा, जो उससे कम रहेगा वो तीन नंबर पर, इसी तरीके से करते करते तो मैंने कुछ ऐसे धातु हैं जो लाइन बाय लाइन से मैं लिखा हूं। सबसे मजबूत अभिक्रियाशील धातु यहाँ पर एक नंबर में ये है, और इसी तरीके से डाउन होते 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 यहाँ पर सबसे कमजोर धातु गोल्ड पर चले गए हैं। यानी सबसे मजबूत अभिक्रियाशील धातु पोटेशियम है, और सबसे कमजोर अभिक्रियाशील धातु गोल्ड है। यानी टोटल के टोटल मैंने मेटल को लाइन बाय लाइन से लिख दिया है, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर सुनिएगा कि पोटेशियम हो चाहे सोडियम हो, ठीक है ना, इन सभी को किरोसिन में डुबो कर रखा जाता है। कभी-कभी ऐसी भी बातें आ जाती है, ऐसा क्यों? क्योंकि आपको कहना होगा कि जैसे ही यह हवा के संपर्क में जाता है ना, धनाक से आग लग जाएगा एकदम एकाएक, मतलब जैसे ही वायु के संपर्क में जाएगा तुरंत आग पकड़ लेगा। ये इतने अभिक्रियाशील और मजबूत अभिक्रियाशील धातु होते हैं। तो अभिक्रियाशीलता श्रेणी को याद करना जरूरी है, तभी तो पता चलेगा ना कि पोटेशियम की अपेक्षा बेरियम थोड़ा सा कमजोर अभिक्रियाशील धातु है और बेरियम की अपेक्षा कैल्शियम अभिक्रियाशील कम अभिक्रियाशील धातु है। आप सब्जेक्टिव में ऐसे भी पूछ लेता है कि निम्नलिखित में जो चार गो दिया रहेगा, जरूरी नहीं है कि एक नंबर में पोटेशियम दिया रहेगा, इसी में से कोनो में से उठा लेगा चार गो और बोलेगा बताइए कि इनमें से जो दिए गए ऑप्शन है उनमें से सबसे अभिक्रियाशील धातु कौन है, तो उसमें से भी आपको चुनना होगा। तो इन सारे जो मेटल हैं, जो सारे धातु हैं, जो अभिक्रियाशीलता श्रेणी के अंतर्गत बहुत ज़्यादा फेमस हैं, जिनका चर्चा आपके मतलब स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से भी होता है और बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी होता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी होता है। तो मैं सारी चीज़ें लिख दिया हूँ। एक नंबर में पोटेशियम, दूसरे नंबर में बेरियम जिसका संकेतिक चिन्ह है B A, calcium C A, sodium N A और magnesium M G, aluminium A L, zinc Z N, chromium को क्रोमियम मैंने लिख दिया है, ठीक है ना। आयरन के एफ ई, कोबाल्ट को सी ओ, निकेल को एन आई, टीन को एस एन, टीन और हाइड्रोजन के एच, कॉपर को सी यू और प्लेटिनम को पी टी और गोल्ड को ए यू. यहाँ पर मैंने लिख दिया। अब आप कहेंगे कि सर ये तो मना अजीब मामला हो गया, इतनी सारे चीज़ें लाइन बाय लाइन से मैं कैसे याद करूंगा। अगर कभी पोटेशियम याद हो गया तो बेरियम याद नहीं होगा, कभी कैल्शियम याद हो गया तो सोडियम याद नहीं होगा, कभी मैग्नीशियम याद हो गया तो एल्युमिनियम याद नहीं, तो कभी जिंक, तो कभी क्रोमियम, मतलब अदरक लहसुन प्याज। ये कितना मतलब टेंशन का एक मतलब इतना बोझिल बन गया कि सर अब तो मुझे साइंस से मतलब नफरत होने लगा। बट यहाँ पर नफरत नहीं, अब आपको प्यार हो जाने वाला है। सुनिएगा ध्यान से, मैं सक्रियता श्रेणी को याद रखने का बहुत ही शानदार ट्रिक बता रहा हूँ, जिस ट्रिक के माध्यम से पूरे के पूरे सक्रियता श्रेणी के अंतर्गत आए जाने वाले जितने भी मेटल हैं, जो अपने आप में बहुत मजबूत और अपने आप में सबसे कमजोर हैं, सबको लाइन बाय लाइन से लिखा हूं। सुनिएगा ध्यान से, बस चार दवा का नाम याद रखना है। जिस तरीके से अगर आपको अपने सेहत पर ध्यान रखने के लिए जैसे ही आप डॉक्टर के पास जाते हैं और आपकी सेहत खराब होती है तो वो दो चार किस्म की दवा लिखता है, और जिस तरीके से आपको टेंशन हो जाती है कि हमारा सेहत ठीक हो जाए उसके लिए दवा टाइम टू टाइम खाते हैं, उस तरीके से इन चार दवा का नाम याद कर लेना है। इससे होगा ये कि आपकी पूरी की पूरी सक्रियता श्रेणी याद हो जाएगी और कभी भी किसी भी प्रकार से अभिक्रिया के फलस्वरूप इन्वॉल्व जितने भी कंपाउंड होते हैं ना, उससे भी मजबूत अभिक्रियाशील धातु उस कंपाउंड से भी स्थापित कराने में काफ़ी आसानी होगी। सुनिएगा, यहाँ पर हो गया कबासना फाइव एम जी। कबासना फाइव एम जी से क्या निकल करके आ रहा है? के से पोटेशियम, बी ए से बेरिलियम, सी ए से कैल्शियम और एन ए से सोडियम, और फाइव को काट देना है, मतलब फाइव को ऐसे ही लिख दिया हूँ, और एम जी से मैग्नीशियम। सुनिएगा, कबासना फाइव एम जी, कबासना फाइव एम जी याद रखिएगा, कबासना फाइव एम जी, कबासना फाइव एम जी दवा के नाम की तरह हो रहा है कि नहीं? जिस तरीके से कालपोल डेक्सोना वगैरह ठीक है ना, इजिथ्रोमाइसिन वगैरह होता है, उस तरीके से ये नाम मैं सेट किया हूँ। कबासना फाइव एम जी, बस इसको एक दो बार कहिएगा ना याद हो जाएगा। कबासना फाइव एम जी, तो कबासना फाइव एम जी से क्या हो जाएगा, के से पोटेशियम, बी ए से बेरिलियम, बेरियम और सी ए से कैल्शियम और एन ए से सोडियम, और फाइव को माने इग्नोर करके चलना है, एम जी पर टारगेट करना है, एम जी से मैग्नीशियम। ये हो गया एक दो तीन चार पाँच, पाँच तत्व याद होगा। जो सबसे पहले अभिक्रियाशील धातु माने सबसे मजबूत और सबसे पहले स्थान पर जो आता है, जो सबसे मजबूत अभिक्रियाशील धातु है वो है पोटेशियम, ठीक है ना। उसके बाद से आज ये अल जिंक क्रोमियम की बात करें तो अल जिंक क्रोमियम में देखिएगा ए एल से अल्युमिनियम, जेड एन से जिंक, क्रोमियम को मैंने पूरा लिख दिया है, यानी इसमें तीन ही तत्व हैं, तीन ही धातु हैं। तो देखिएगा अल जिंक क्रोमियम से याद आ गया कि नहीं, कबासना फाइव एम जी के बाद अल जिंक क्रोमियम पर जाना है, ठीक है ना, अल जिंक क्रोमियम पर जाना है। इसका मतलब कि मैग्नीशियम के बाद अगर उससे कम कोई अभिक्रियाशील धातु है तो वह है अल्युमिनियम, जिंक, क्रोमियम, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए अल जिंक क्रोमियम से तीन तत्व याद हो गए, ए एल से अल्युमिनियम, जे, जेड एन से जिंक और क्रोमियम से क्रोमियम। अब आइए फीकोनिकेटिन, फीकोनिकेटिन देख रहे हैं ना कितना मजेदार है भाई, फीकोनिकेटिन देखिएगा, फीकोनिकेटिन देख रहे हैं ना, फीकोनिकेटिन यहाँ पर लाइन बाय। अच्छा देखिए यहाँ पर भी ध्यान देखिए, यहाँ पर भी ध्यान दीजिए, पूरे पोटेशियम से लेकर के गोल्ड के बीच में जितने भी मैंने मेटल को लिखा है, जितने भी अभिक्रियाशीलता श्रेणी के अंतर्गत आए जाने वाले जितने भी धातु हैं सबको मैं लिखा हूँ और सबके साथ मैं यहाँ पर लॉजिक और ट्रिक सेट कर दिया हूँ। फीकोनिकेटिन देखिएगा, एफ ई से फेरस हो गया, सी ओ से कोबाल्ट हो गया, एन आई सी के से निकेल पढ़ सकते हैं और टिन से टीन पढ़ सकते हैं जिसको एस एन कहते हैं, ठीक है ना। फीकोनिकेटिन से हो गया फेरस, कोबाल्ट, निकेल, टिन। अब यहाँ पर आइए हाइकअप प्लेटिनम गोल्ड, आह, ये तो मतलब बिल्कुल अच्छा टॉनिक की तरह काम करेगा। हाइकअप प्लेटिनम गोल्ड लास्ट में लेना है, ठीक है ना। हाइकअप प्लेटिनम गोल्ड अंतिम ब्रह्मास्त्र है जो आपको सेहत प्रदान करेगा। सुनिएगा, यहां पर देखिए एच से हो गया हाइड्रोजन, कॉपर से हो गया कॉपर, सी यू पी से हो गया कॉपर, प्लेटिनम से हो गया प्लेटिनम पी टी, और गोल्ड से हो गया ए यू, मतलब ए यू मतलब गोल्ड। देख रहे हैं ना यहाँ पर हाइकअप प्लेटिनम गोल्ड, और सबसे लास्ट में है क्या है गोल्ड, तो गोल्ड मैंने दे दिया कि नहीं यहाँ पर देखिए। और उसके बाद से सबसे पहले पोटेशियम है तो मैंने पोटेशियम यहाँ पर सबसे पहले दे दिया कि नहीं, तो सबसे पहले पोटेशियम और सबसे लास्ट में गोल्ड। अगर इस चीज़ को दो से चार बार अगर आप लिख कर अपने कॉपी में आप पूरा बढ़िया से याद कर लेते हैं, पूरा का पूरा दिमाग में फिट कर लेते हैं ना, तो सक्रियता श्रेणी से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव पूछ दें या फिर अभिक्रिया कराने के तौर पर किसी कंपाउंड से किसी तत्व को, ठीक है ना, विस्थापित करने के तौर पर कोई अगर पूछ दे सवाल तो आप इसे चूकेंगे नहीं, पूरा का पूरा एकदम बना देंगे। इसमें आपको घबराने की जरूरत ही नहीं। बस कबासना फाइव एम जी, अल्जिंक क्रोमियम, फिकोनिकेटिन, हाइकअप प्लेटिनम गोल्ड। फिर से आप मेरे साथ बोल दीजिए, कबासना फाइव एम जी, अल्जिंक क्रोमियम, फिकोनिकेटिन और हाइकअप प्लेटिनम गोल्ड। ये दो चार पांच बार बोलिएगा ना और कमेंट में लिख दीजिएगा ना, आपको याद हो जाएगा। तो यहाँ तक हमने जो कुछ भी पढ़ा है इसका भी ले लीजिए स्क्रीन शॉट।
तो बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक भी काफ़ी आसान है और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा हमारा अगला टॉपिक क्या है, धातुएं एवं अधातुएं कैसे अभिक्रिया करती है। बड़ा बुड़बक वाला सवाल पूछ दिया, <laughs> मतलब मूर्खता वाली सवाल। हम लोग लेसन वन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि धातु अधातुएं कैसे अभिक्रिया करती है। यार धातुएं अधातुएं जो अभिक्रिया करती है ना, वो दो तरीके से अभिक्रिया करती हैं, ठीक है ना। सबसे पहला बात कि अभिक्रिया दो तरीके से होती है। हमको कहना ये था कि जो अभिक्रिया होती है ना, अभिक्रिया अभिक्रिया जो होती है ना, ये दो तरीकों से होती है। किस तरीके से? दो तरीकों से। एक तो आयनिक बॉन्ड बना करके, आयनिक बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड बोले तो आयनिक बंधन बना करके, और दूसरा जिसमें सहसंयोजी बंध बनता है, सहसंयो, सहसंयोजी बंध बना करके। देखिए जो अभिक्रिया होता है, सबसे पहला बात कि हम लोग लेसन वन से ही इस बात को फेंटते हुए आ रहे हैं कि अभिक्रिया यानी दो चीज़ों का मिलना, और ये दो चीज़ों का मिलन जो होता है ना वो दो तरीकों से होता है। जिस तरीके से एक लड़का और लड़की का जो मिलन होता है ना, जो दो तरीके से होता है ना, जो रिश्ता दो तरीके से होता है ना, एक लव मैरिज और एक arrange marriage, in the same way chemistry में भी यही देखने को मिलता है कि जो अभिक्रिया जो मिलन होती है ना वो दो तरीके से होती है। पहला तो होता है आयनिक बॉन्ड बना करके, इसमें क्या होता है ना, आयनों का आदान प्रदान होता है, ठीक है ना, यानी कि कुछ मेरा घाटा तो कुछ तेरा घाटा, ठीक है ना, ना मेरा घाटा ना तेरा घाटा, रिश्ता भी हो गया, है ना। तो ये हो गया अरेंज मैरिज यानी आयनिक बॉन्ड में। और सहसंयोजी बंध में क्या होता है, सहसंयोजी बंध में यानी कि हम अपना सिर्फ साझेदारी किए, सिर्फ अपने बारे में सोचे, लड़का लड़की के बारे में सोचा और लड़की लड़का के बारे में सोचा, ना लड़की अपने परिवार के बारे में सोची ना लड़का अपने परिवार के बारे में सोचा, ठीक है ना, सबको छोड़ा, दुनिया वाले को छोड़ा, लोगों को छोड़ा, समाज को छोड़ा और भाग गया, है ना। इसको कहते हैं सहसंयोजी बंधन, यानी कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ, ठीक है ना, अपना एक कोवलेंट रिलेशन बनता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ अपना साझेदारी किया जाता है, अपने फीलिंग को साझेदारी किया जाता है। तो ये हो गया सहसंयोजी बंधन। यानी यहाँ पर सहसंयोजी बंधन में सिर्फ और सिर्फ अधातु दूसरे अधातु से अभिक्रिया के फलस्वरूप अणु का निर्माण करते हैं, जबकि आयनिक बंधन में एक तरफ धातु और दूसरे तरफ अधातु होते हैं। इसलिए यहाँ पर एक सवाल पूछ रहा है कि धातु अधातु कैसे अभिक्रिया करती है, तो हम कह सकते हैं कि धातु अधातु जो है ना आयनिक बॉन्ड बना करके यानी आयनिक बंधन के फलस्वरूप अभिक्रिया करती हैं। तो ये सवाल का जवाब मिला कि नहीं कि धातु अधातु कैसे अभिक्रिया करती है, तो आयनिक बंधन के फलस्वरूप अभिक्रिया करती है, यानी आयनिक बंधन बना करके अभिक्रिया करती है और तब एक नए उत्पाद का निर्माण करती है। ये बहुत ही आसान सवाल था। अब चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो है धातुओं की प्राप्ति। ठीक है, धातुओं के बारे में पूरा का पूरा हम लोग पढ़ते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो बताइए कि ठीक है सर, तो धातु की जो प्राप्ति होती है ना वो कैसे होती है? तो देखिए जो धातुओं की प्राप्ति होती है ना वो हमारे मतलब कुछ वातावरण में होते हैं, कुछ भूपर्पटी पर होते हैं। तो फाइनली हमारे जो धातु की प्राप्ति होती है ना वो खनिज एवं अयस्क के रूप में होती है, ठीक है ना। तो बात आती है कि खनिज किसे कहते हैं, तो खनिज पृथ्वी की भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले तत्वों या यौगिकों को खनिज कहते हैं।
ये बात साफ हो चुकी कि नहीं? देखिए, पृथ्वी की भूपर्पटी में, भूपर्पटी किसे कहते हैं? इंग्लिश में अर्थ क्रस्ट कहते हैं, यानी कि पृथ्वी के ऊपरी वाला हिस्सा जैसे ही आप खोदेंगे ना तो सबसे पहले खनिज की प्राप्ति होगी, और खनिज की प्राप्ति होगी ना तो मतलब क्या होगा, उस तत्व मतलब तत्व की प्राप्ति होगी, यौगिक की प्राप्ति होगी, ठीक है ना। तो पृथ्वी के भूपर्पटी में प्राकृतिक में, प्राकृतिक रूप से जो प्रकृति ने खुद बनाया है, ठीक है ना। मान के चलिए ये हमारा जो दुनिया है, इस दुनिया में जितने भी चीज़ें जो दिखाई दे रहे हैं जो प्राकृतिक ने बनाया है, ठीक है ना, तो हम जो चीज़ें देख रहे हैं वो तो देख रहे हैं, लेकिन ये जो हमारा पृथ्वी, जो हमारा प्लानट है ना, ये जो पृथ्वी है ना, इस पृथ्वी के भी कई भाग होते हैं, लेकिन सबसे ऊपरी भाग को भूपर्पटी कहते हैं। और इसी ऊपरी भाग में प्राकृतिक रूप में पाया जाता है क्या चीज़, तत्व पाया जाता है और यौगिक। कुछ तत्व डायरेक्ट पाया जाता है या कुछ यौगिक के रूप में पाए जाते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, खनिज कहते हैं। लेकिन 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 जबकि कुछ स्थानों पर खनिजों में कोई विशेष धातु काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। मान के चलिए कि हम तत्व की प्राप्ति कर रहे हैं भूपर्पटी से, किसी यौगिक की प्राप्ति कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि उस कंपाउंड में कोई हमारा खास तत्व छिपा हुआ हो, ठीक है ना, या उस तत्व के साथ कोई ऐसा तत्व चिपका हुआ हो जो काफ़ी महंगा हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो। हो सकता है कि सोना हो सकता है, हो सकता है चांदी हो सकता है, जो महंगा है, ठीक है ना, जो कॉस्टली पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा है। तो मेरे हिसाब से धातु काफ़ी मात्रा में होती है जिसे निकालना लाभकारी हो जाता है। उसको निकालना क्या हो जाता है, लाभकारी हो जाता है, यानी उसको अलग करना होगा, क्योंकि चाहे इसके लिए कितना भी नुकसान हो जाए, मतलब जिस चीज़ की प्राप्ति के लिए, जिस चीज़ के लालच में हम निकाल रहे हैं उससे ज़्यादा तो नुकसान नहीं होना चाहिए, लेकिन उससे कम ही सही, लेकिन हमारा वो लाभकारी के रूप में फ़ायदा हो रहा हो, तो हम उसे क्या कहते हैं, उस खनिजों को हम लोग अयस्क कहते हैं। तो कुल मिला जुला करके खनिज और अयस्क मतलब एक तरीके से देखा जाए तो मतलब एक सिनोनिम्स वर्ड की तरह दिख रहा है कि खनिज और अयस्क में कुछ खास फर्क नहीं है, बस खनिज जो डायरेक्ट भूपर्पटी में तत्व और यौगिकों को पाया जाता है, लेकिन इन्हीं तत्वों और यौगिकों में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट तत्व मतलब इन्वॉल्व होते हैं जिसको निकालना हमारे लिए लाभकारी साबित होता है। ऐसे तत्वों को, ऐसे खनिज को हम क्या कहते हैं, अयस्क कहते हैं, अयस्क। अब आइए अगला जो टॉपिक है वो है धातुओं का निष्कर्षण। अच्छा, धातुओं का निष्कर्षण समझते हैं, निष्कर्षण वर्ड किसे कहते हैं? निष्कर्षण का मतलब किसी भी चीज़ को बढ़िया तरीके से एनालिसिस करना। सपोज मान के चलिए कि मैं कोई बात बोला कि पता है तुम्हारे बारे में मैंने ऐसे सुना, किसी ने कह रहा था कि वो लड़का, जिस लड़के को आप पढ़ाते हो ना, वो लड़का मतलब थोड़ा सा बदतमीज़ है। तो आप कहेंगे बदतमीज़, चलो भाई इसके बारे में पता करते हैं कि किसने कहा और क्यों कहा। तो किसने कहा और क्यों कहा और वो किस फैमिली के रहने वाला है, उसका फैमिली का लेवल क्या है, ये सारी चीज़ों के बारे में बढ़िया से आप सही निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि आखिर हमारे बारे में कहा तो कैसे कहा। तो उसी तरीके से धातुओं का जो निष्कर्षण होता है ना, इसमें धातु के बारे में विस्तृत जानकारी ली जाती है। तो देखिए कुछ धातु है जो रासायनिक, सुनिएगा, कुछ धातु है जो सक्रियता श्रेणी के नीचे, चूंकि हम लोग सक्रियता श्रेणी के बारे में थोड़ी देर पहले यही पढ़ रहे थे कि सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर वाला जो सबसे अभिक्रियाशील धातु होते हैं, मध्य वाला मध्य होते हैं और नीचे वाला सबसे कमजोर अभिक्रियाशील धातु होते हैं। तो ये बोला है कि जो जब धातु के बारे में बढ़िया से पता लगाया गया तो जानते हैं क्या पता चला? पता ये चला कि कुछ धातु हैं जो सक्रियता श्रेणी के नीचे अर्थात कम अभिक्रियाशील हो, कम अभिक्रियाशील होती है, यानी कि लिस्ट रिएक्टिव मेटल होते हैं, तो वे स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है, जैसे कि सोना, चांदी, तांबा ईटीसी। मतलब सोना चांदी और भी हो सकते हैं जो नीचे की कैटेगरी में आते हैं। लेकिन कुछ धातुएं यौगिकों के रूप में मिलती हैं, कुछ धातु तो यौगिक के रूप में मिल जाती हैं और सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर अर्थात सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कभी भी स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहते हैं। सपोज मान के चलिए सक्रियता श्रेणी जो मैंने बताया, जो बोला गया वा, वायु के संपर्क में या जल के संपर्क में, जल में भी तो वायु होता है ना, तो मान के चलिए कि अगर हम सोडियम को या पोटेशियम को जल के अंदर डालेंगे तो तुरंत आग पकड़ लेगा, वायु के संपर्क में जैसे आएगा तो तुरंत मतलब आग पकड़ लेगा। तो जरा सोचिए कि क्या सक्रियता श्रेणी के सबसे ऊपरी भाग में आए जाने वाले जितने भी रिएक्टिव मेटल है, क्या ये स्वतंत्र अवस्था में रह सकते हैं? अपना भी तो कॉमन सेंस कर रहा है, बिल्कुल ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है। जैसे ही वायुमंडल में मौजूद कुछ गैसेस होती हैं जिसके संपर्क में आकर के या जल से संपर्क करके या नमी के संपर्क में आकर के वो तुरंत आग पकड़ लेगा, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला करके सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर अर्थात सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कभी भी स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहते हैं। यह है धातुओं का निष्कर्षण, यानी बढ़िया से एनालिसिस किया गया, इसके बारे में बताया जा रहा है। सक्रियता श्रेणी के मध्य मतलब बोले तो जिंक, फेरस और क्या हो गया, पीबी लेड हो गया, पृथ्वी के भूपर्पटी में डायरेक्ट पाए जाते हैं। ये बातें क्लियर हो गई। अब आइए धातु के परिष्करण के बारे में समझते हैं। परिष्करण के मतलब समझते हैं ना, धातु के परिष्करण यानी कि इसमें शुद्ध अशुद्ध को छा माने छांटने की प्रक्रिया है। शुद्ध अशुद्ध को छांटने की प्रक्रिया को धातुओं का परिष्करण कहते हैं। यानी धातुओं में मौजूद शुद्ध और अशुद्धता को अलग अलग करने की प्रक्रिया धातु का परिष्करण कहलाता है। जैसे यहाँ पर देखिएगा, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, एसएन हो गया, ठीक है ना, निकेल हो गया, और मतलब टिन हो गया, निकेल हो गया, एजी हो गया, सिल्वर हो गया और गोल्ड हो गया। ये ऐसे धातु है ना, जैसे धातु का विद्युत अपघटन द्वारा, विद्युत अपघटन समझते हैं ना, विद्युत अपघटन बोले तो इलेक्ट्रिक सोर्स के माध्यम से, ठीक है ना, उसका परिष्करण किया जाता है, यानी कि उसका शुद्धिकरण किया जाता है, शुद्ध को अलग और अशुद्ध को अलग। शुद्धिकरण करने की भी प्रवृत्ति हमें ये पता चलता है कि शुद्धिकरण करना मतलब अशुद्ध को भी अलग छांटना, या अशुद्धिकरण करने का मतलब कि शुद्ध को अलग छांटना। अगर हम शुद्धिकरण की प्रोसेस को अपनाएं तो अशुद्ध अलग हो जाएंगे और अशुद्धिकरण की प्रोसेस को अपनाएं तो शुद्ध अलग हो जाएंगे, जाहिर सी बात है। तो इसी को हम लोग परिष्करण कहते हैं, ठीक है ना। इस प्रक्रम में अशुद्ध धातु को एनोड पर, सुनिएगा ध्यान से, अशुद्ध धातु को किस पर, एनोड तथा शुद्ध धातु को पतली परत कैथोड बनाया जाता है। यानी कि हम क्या करते हैं, अशुद्ध धातु क्या हो गए, एनोड हो गए। तो ये हो गया आपका अशुद्ध धातु, ये हो गया क्या चीज, अशुद्ध, यानी यहां पर देखिएगा अशुद्ध धातु क्या हो गए, एनोड हो गए, और शुद्ध धातु की पतली परत कैथोड हमने बना दिया, ये हो गया क्या चीज, शुद्ध, ये हो गया शुद्ध। अब सुनिएगा ध्यान से, अब हमने क्या किया कि इसमें NaCl बोले तो लवण का विलयन तैयार किया, ठीक है ना, यानी इस पानी में हमने नमक डाला और हमने क्या किया कि इस दोनों रॉड को, यानी बोले तो एनोड और कैथोड के सिरे से मैंने तार निकाल करके और विद्युत अपघटनी के प्रोसेस को अपनाते हुए हमने इलेक्ट किसी भी इलेक्ट्रिक सोर्स से इसमें धारा प्रवाह करने की कोशिश किया। और जैसे ही कोशिश किया तो इसमें क्या हुई, इस पानी के अंदर हलचल मची और इस एनोड पर अशुद्ध जो कॉपर था, सुनिएगा मैंने क्या किया, सबसे पहले कॉपर का परिष्करण करने की प्रोसेस को बता रहा हूँ। इस तरीके से जिंक का भी कर सकते हैं, एसएन का भी कर सकते हैं, निकल का भी कर सकते हैं और एजी सिल्वर को भी कर सकते हैं और गोल्ड को भी कर सकते हैं। सुनिएगा ध्यान से, हमने एनोड पर अशुद्ध धातु को रखा, अशुद्ध कॉपर को रखा और इस कैथोड पर कॉपर के शुद्ध को रखा। और हमने जब विद्युत अपघटनी प्रोसेस को आगे बढ़ाते हुए जब इलेक्ट्रिक सोर्स के माध्यम से मैंने इलेक्ट्रॉन को प्रवाह किया, यानी कि विद्युत को प्रवाह किया, इस विलयन के अंदर खलबली मची और कुछ समय बाद इस एनोड से ये जो मतलब इसमें से जो शुद्ध जो कॉपर थे वो निकल रहे हैं, देख रहे हैं ना, यहाँ से निकल रहे हैं और ये कहाँ चले जा रहे हैं, कैथोड पर जाकर के जमा हो रहे हैं, ठीक है ना। एक समय के साथ ये जो पतला था ये मोटा हो गया, क्या हो गया, मोटा हो गया। क्या कैथोड जो था जो शुद्ध कॉपर को ऑब्जर्व कर रहा था, अपने तरफ खींच रहा था, इस विलयन के माध्यम से कॉपर एनोड से झड़ करके शुद्ध डायरेक्ट कहाँ चला गया, कैथोड पर चला गया, ठीक है ना। और ये पतला था तो ये मोटा हो गया, और ये बेचारा मोटा था तो ये पतला हो गया, और कुछ इस पर आ गया और कुछ इस विलयन में इन्वॉल्व हो गया। इसी को तो कहते हैं धातुओं का परिष्करण। इस तरीके से हम बहुत सारे धातुओं का परिष्करण अर्थात शुद्ध और अशुद्ध में मतलब बांट सकते हैं, कैटेगराइज कर सकते हैं। अब कुछ इस चैप्टर के दो नंबर, एक नंबर या ऑब्जेक्टिव के तौर पर जहां से क्वेश्चन बनाए जाते हैं वो चीज़ें मैं लिख दिया हूं, हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन हम इंपॉर्टेंट समझते हुए इसको पढ़ा भी दे रहे हैं। सुनिएगा, इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है संक्षारण किसे कहते हैं। भाई मेरे, मैंने पहले ही लेसन में बताया था संक्षारण और विकृत गंधिता। देखिए संक्षारण हो या विकृत गंधिता, ये दोनों चीज़ों को बर्बाद करने की प्रक्रिया। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ संक्षारण समझाना है तो पदार्थ को बर्बाद करने की प्रक्रिया या पदार्थ में अगर जंग लग जाए तो जंग लगने की प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। सपोज मान लीजिए कि कोई ठोस पदार्थ है या धातु है, हवा और नमी के संपर्क में आकर के अपना रंग खो दे और रंग से बेरंग हो जाए, उसका जुग्राफिया बदल जाए, उसका हुलिया बदल जाए, तो इस प्रकार के धातु को और इस प्रकार की प्रक्रिया जो हवा और नमी के संपर्क में आकर अपने रंग को बदल दे रहा है, अपने ओरिजिनल कलर को बदल दे रहा है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। बात आती है कि ठीक है सर, तो गैंग बता दीजिए, गैंग किसे कहते हैं? हम लोग भी अपना गैंग बनाते हैं जी, बिल्कुल अच्छी बात है। अयस्क में पाई जाने वाली अशुद्धियाँ, अब आप समझ सकते हैं कि जो आप गैंग बनाते हैं ना, गैंग को अशुद्धियों के रूप में देखा जाता है। अगर आप भी गैंग बना रहे हो ना तो आप समाज की अशुद्धियां हैं, समझ रहे हैं ना। अगर आप कह रहे हैं ना कि हम तो एकदम दो चार छोकरों के बीच रहता हूँ और हमारे अंदर भी काफ़ी जो है ना मतलब क्या बताएं कि ग्रुप चलता है, हमारा गैंग चलता है और हम लोग जहाँ जाते हैं हम लोग का अपना जो है ना बोलबाला चलता है, हम लोग का एक अलग ही मतलब लेवल है, हम लोग एक अलग तरीके के इंसान हैं, हम लोग जहाँ जाते हैं लोग हम लोगों से डरते हैं। ये आपके गैंग से अगर कोई इंसान डर रहा है तो आप समाज के एक अपवाद और एक बहुत ही खराब तरीके का माहौल वाले व्यक्ति हैं। इसलिए गैंग को मतलब यहाँ पर इन सेंस मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि गैंग जब आपकी किताब में ऐसा लिखा है कि अयस्क में पाए जाने वाली अशुद्धियाँ, यानी अयस्क बोले तो प्राकृतिक में पाए जाने वाली तत्वों या यौगिकों को जो डायरेक्ट भूपर्पटी से प्राप्त किया जाता है, तो हम लोग क्या है यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले यही अयस्क, यहाँ पर कुछ उसमें इतना इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं ना जिसको निकालना लाभकारी होता है उसे अयस्क कहते हैं। तो खनिज और अयस्क में कुछ खास अंतर ना बताते हुए मैंने दोनों का डिफरेंट भी बता दिया। लेकिन सोचिए कि उसी अयस्क में अगर कोई अशुद्धियाँ पाई जा रही है, यानी हमने तो ओरिजिनल निकाल दिया, लेकिन उस ओरिजिनल में भी अगर कोई अशुद्धियाँ हैं और उस अशुद्धियों को हम निकाल रहे हैं तो समझिए कि हम क्या कर रहे हैं, अयस्क का सांद्रण कर रहे हैं, यानी अयस्कों का समृद्धिकरण कर रहे हैं, यानी अयस्क को और समृद्ध बना रहे हैं, यानी उसमें की अशुद्धियाँ और उसमें की बेकार की चीज़ें जो सटी और चिपकी हुई है उसको मैं अलग कर रहा हूँ। तो अलग करने की, ठीक है ना, अयस्क में पाई जाने वाली अशुद्धियों को अलग करने की प्रक्रिया गैंग कहलाती है। यानी जो चीज़ें अशुद्धियाँ अलग की जाती है ना, सपोज मान के चलिए अयस्क है, उस अयस्क में मान के चलिए अयस्क तो अपने आप में एक ओरिजिनल हो गया कंटेंट, लेकिन उसमें भी कुछ अशुद्धियाँ रह गई ना, तो उस अशुद्धि को अलग छांटा जाता है, तो समझिए वो बेकार है तभी तो अलग छांटा जाना है। तो इन बेकार चीज़ों को हम गैंग कहते हैं। तो समझिए कि आप समाज में अपने अच्छे समाज में अपना एक गैंग चला रहे हैं तो आप भी क्या हैं, बेकार हैं। इसलिए गैंग को कभी भी अच्छा नहीं समझा जाता। बात करते हैं कि भर्जन किसे कहते हैं, तो सल्फाइड के रूप में पाई जाने वाली, सल्फाइड के रूप में, समझ रहे हैं ना, यानी सल्फाइड के रूप में पाए जाने वाली अयस्क को हवा की उपस्थिति में गर्म करने की प्रक्रिया भर्जन कहलाती है। यानी सल्फाइड के रूप में पाई जाने वाली जो अयस्क होती है ना, अयस्क में सल्फाइड जो पाया जा रहा है ना, सल्फर को सल्फाइड हम कह सकते हैं, तो ये जो है ना अगर हवा की उपस्थिति में अगर गर्म कर रहे हैं ना तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, भर्जन कहते हैं। लेकिन थोड़ा सा और आंसर को घुमा देना है और तब जाकर के निस्तापन की भी प्रक्रिया समझ में आ जाएगी। निस्तापन क्या बोल रहा है कि यहाँ पर सल्फाइड को ना गर्म कर रहा था हवा की उपस्थिति में, यहाँ पर कार्बोनेट को गर्म कर रहा है। सुनिएगा, कार्बोनेट के रूप में पाए जाने वाले अयस्क को हवा में गर्म करने की प्रक्रिया निस्तापन कहलाती है। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है, भर्जन और निस्तापन, ये भी दोनों एक दूसरे के मतलब पूरक की तरह आंसर निकल के आ रहा है। सल्फाइड को अगर हवा में गर्म कर रहे हैं तो भर्जन कहते हैं, और कार्बोनेट को पानी हवा में गर्म कर रहे हैं तो समझिए तो ये निस्तापन कहलाता है। अच्छा, कुछ तो इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट और खास है जो अपने रोजमर्रा की ज़िंदगी में भी हम लोग क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। सुनिएगा ध्यान से, इंपॉर्टेंट फैक्ट ऑफ मेटल, कुछ धातुओं के इंपॉर्टेंट बातें भी समझते चले क्योंकि अभी इस चैप्टर की the end होने वाला है। सुनिएगा ध्यान से, शुद्ध सोना जो होता है ना, शुद्ध सोना वो 24 कैरेट में होता है। कितना कैरेट में होता है? 24 कैरेट। कोई आपसे पूछे या ऑब्जेक्टिव में पूछे, आपका Bihar Board आपसे पूछ दे तो डायरेक्ट आस्तीन चढ़ाकर बोलिएगा यस मैं Abadat Sir से पढ़ कर आया हूँ, शुद्ध सोना जो होता है ना वो 24 कैरेट का होता है। कितना का होता है? 24 कैरेट का, ठीक है ना। ये काफ़ी नर्म होता है, ठीक है ना, इसे तो ज्वेलरी बनाना मुश्किल होगा, ये हम ज्वेलरी नहीं बना सकते हैं, ये शुद्ध सोना की पहचान है। अब कठोरता बनाने के लिए हम लोग को क्या उपाय करना होता है, इसमें कहीं ना कहीं से तांबा या चांदी मिलाया जाता है। अब हमारे यहाँ के सोनार या कुछ ऐसे सोनार होते हैं ना जो तांबा और चांदी के जगह पर कहीं लोहा भी मिला दें, बट मैं सोनार की नुमाइश नहीं कर रहा हूँ, उनकी बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ, बट इतना जान लीजिए कि मतलब हम लोग जब खरीदने के लिए जाते हैं ना तो अब क्या मिलाता है बेहतर भगवान जानता है, लेकिन कठोरता बनाने के लिए तांबा या चांदी मतलब इसी से संलग्न कुछ कॉस्टली चीज़ें मिला दी जाती हैं। अब यहाँ पर हमारे भारत के अंदर 22 समझिए तो मतलब, अ, 22 कैरेट का शुद्ध सोना में, ठीक है ना, 2 कैरेट मतलब उसके कठोरता बनाने के लिए 2 भाग तांबा या चांदी हम लोग क्या करते हैं, मिला देते हैं, तब जाकर के ये कठोर बन जाता है। और तब जाकर के हम चाहें तो अपने घर के लोगों, अपने माँ बहनों या फिर अपने होने वाली पत्नी के लिए हम लोग अच्छा अच्छा ज्वेलरी खरीदते हैं, जो कुल मिला जुला करके 22 भाग शुद्ध सोना में 2 भाग तांबा या चांदी मिलावट रहता है, तब जाकर के शुद्ध सोना को हम लोग खरीदते हैं। लेकिन हम लोग जब जाते हैं ना तो 16 ही 17 18 कैरेट का दाम सुन करके हम लोग की हालत ख़राब हो जाती है, और वो भी पता नहीं 17 18 कैरेट होता है कि नहीं होता है। अब ये ऊपर वाला बेहतर जानता है और सोनार जाने। फिलहाल ये चैप्टर बहुत ही मज़ेदार तरीके से मैंने समझाने की कोशिश किया, बहुत ही मज़ेदार तरीके से इस चैप्टर को the end किया। अब मैं आपको गुरुदक्षिणा के रूप में यही कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, और ये बातें समझ में आई होगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। बहुत ही मेहनत और मशक्क़त के बाद किसी चैप्टर को मैं पढ़ाने के लिए आता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलिएगा। व्हाट्सएप चलाते होंगे तो स्टेटस भी अप्लाई कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों में भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। मैं बार-बार इस बात को कह रहा हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।